सर्दियों के मौसम में गाजर का हलवा खाना किसे पसंद नहीं है, लेकिन जब गाजर के हलवे को बनाने की बात आती है ना तो उससे घंटों बनाने की मेहनत से सब डर जाते हैं। तो चलिए आज आप सबके साथ मैं शेयर करती हूँ गाजर के हलवे की ऐसी रेसिपी जिसे आप 15 से 20 मिनट में बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी लगेगा, बिल्कुल हलवाई जैसा ये हलवा बनेगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने ये गाजर ले ली है, ये डेढ़ किलो गाजर है। इसको छील लिया था, धो लिया था और थोड़ी देर के लिए ना ऐसे इसको रख दिया जिससे कि जो इसका ऊपर का पानी है वो सूख जाए। और अब हम इसे काटेंगे। जी हाँ, हम इसको इस तरीके से काटेंगे, बिल्कुल बारीक बारीक काटेंगे। घिसने की मेहनत यहाँ पे ख़त्म हो गई है। बस इस तरीके से आपको गाजर को काटना है। जिस तरीके से नॉर्मली हम घर पे गाजर आलू की सब्जी बनाते हैं उसके लिए जो गाजर काटते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। बस आपको ध्यान रखना है जो बीच की मोटी वाली डंठल है उसको हमें हटा देना है, इसको हमें नहीं यूज़ करना है। इससे क्या है, गाजर के हलवे का टेस्ट भी बिगड़ जाएगा। तो इसलिए ये मोटी मोटी डंठल आप हटा दें और इस तरीके से बिल्कुल बारीक सारी गाजर को काट के पहले रेडी कर लें। तो ये देखिए मैंने सारी गाजर को काट के रेडी कर लिया है। अब चलिए फटाफट इसे बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं ये कुकर का यूज़ कर रही हूँ। तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच देसी घी। तो इसे आपको कुकर में ही बनाना है और आप चिंता बिल्कुल भी ना करें, गाजर का हलवा बहुत ही टेस्टी बनेगा। एक बार ट्राई तो ज़रूर कीजिएगा। जैसे आप देखेंगे घी अच्छे से गर्म हो गया है, फिर हम इसमें ये कटी हुई गाजर डाल देंगे। यहाँ पे ना गैस की फ्लेम को आपको मीडियम टू हाई पे रखना है और इसे दो मिनट तक हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे ना भूनेंगे। मतलब जो गाजर का थोड़ा बहुत पानी है वो इसमें सूख जाएगा। तो इस तरीके से हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक इसको भूनेंगे और आप देखेंगे ये अच्छे से भुन गई है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। नहीं तो नॉर्मली आपने देखा होगा गाजर को हम जैसी सब्जी बनाते हैं कुछ तो थोड़ा सा ये पानी छोड़ देती है। अब इसमें हम डालेंगे दूध। तो दूध यहाँ पे हमें लेना है एक कप। यहाँ पे ये जो मैंने कप लिया है ना थोड़ा सा बड़ा लिया है, या आप एक गिलास भी यहाँ पे दूध ले सकते हैं। और दूध के अंदर ना आपको बहुत सारी मलाई डालनी है और फ्रेश मलाई डालनी है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे काफ़ी सारी जो सुबह की बची हुई मलाई थी वो मैंने सारी यूज़ कर ली। तो अब हम इसमें इसको मिक्स कर देंगे। गैस की फ्लेम को आपको यहाँ पे अब मीडियम कर देना है और पहले दूध के अंदर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मीडियम फ्लेम पे हम इसमें सीटी लगाएंगे चार से पाँच, मतलब जितनी देर में ये अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाए। तो ध्यान बस इस बात का रखना है, यहाँ पे गैस की फ्लेम को आपको हाई नहीं करना है क्योंकि हमने इसमें दूध डाला है। अगर आप हाई फ्लेम पे इसमें सीटी लगाएंगे ना तो नीचे की साइड से हो सकता है ये दूध चिपक जाए या जल जाए, इसलिए मीडियम फ्लेम पे हम इसमें चार से पाँच सीटी लगाएंगे। तो सीटी आप अच्छे से लगने दीजिएगा। उसके बाद हम इसका जो प्रेशर है ना उसको निकालेंगे नहीं, अपने आप ठंडा होने देंगे। और जब आप देखेंगे इसका जो प्रेशर है अपने आप ठंडा हो गया है, उसके बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे।
और चेक कर लेंगे ये जो गाजर है अच्छे से सॉफ्ट हुई है या नहीं हुई है। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे गाजर सॉफ्ट नहीं हुई है, थोड़ी सी हार्ड है, तो आप इसमें एक से दो सीटी और लगा सकते हैं। तो लेकिन यहाँ पे ये जो गाजर है अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। आप इस तरीके से ना चमचे को वो उल्टा करके मैश करेंगे तो आराम से ये मैश हो जाएगी, लेकिन उसमें काफ़ी टाइम लगेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे ये मैशर का यूज़ किया है। इससे ये बहुत जल्दी मैश हो जाएगा, आप देख सकते हैं। मुश्किल से एक मिनट भी नहीं लगा इसको मैश करने में। अगर आप चमचे से उल्टा करके इसको मैश करेंगे ना, उसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन हमें यहाँ पे गाजर के हलवे को बनाने में टाइम बचाना है तो आप इस तरीके से ये मैशर का यूज़ करें। और आप देख लें इसमें कोई गाजर साबुत ना रह जाए। अगर साबुत है तो आप चमचे से भी इसको मैश कर सकते हैं। बहुत ही इजीली मैश हो जाएगी क्योंकि गाजर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। अब फिर से हम गैस की फ्लेम को कर देंगे मीडियम टू हाई पे और इसे थोड़ा सा पका लेंगे। मतलब जो इसमें दूध है ना वो अच्छे से सूख जाना चाहिए। तो इसमें भी आपको दो से तीन मिनट लगेंगे या चार मिनट लगेंगे, बस बीच-बीच में आपको इसे चलाते जाना है। अब इसमें हम एक चम्मच घी और डाल देंगे। नॉर्मली जो गाजर का हलवा हम बनाते हैं, जो हलवाई लोग बनाते हैं, उसमें बहुत सारा घी डालते हैं, लेकिन यहाँ पे हम घी थोड़ा सा कम यूज़ करेंगे। बाकी आप चाहें तो इसमें घी थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, लेकिन अभी नहीं डालें, बाद में डालें। तो घी डालने के बाद अच्छे से और इसे पका लेंगे और थोड़ी देर के बाद ही आप देखेंगे इसमें से जो दूध है ना वो अच्छे से सूख सा गया है। ये देखिए, आप ऐसे साइड में करके देखेंगे तो इसमें दूध नहीं है, बहुत थोड़ा बहुत है वो और बाद में पक जाएगा। बस बीच बीच में आपको इसे चलाते रहना है क्योंकि गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई पे है, जलना नहीं चाहिए। अब इसमें हम डाल देंगे चीनी। तो मैंने यहाँ पे ये एक कटोरी चीनी डाली है, बिल्कुल परफेक्ट मीठा बनेगा इससे। और बाकी मीठा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि बहुत से लोग हैं जिनको गाजर का हलवा कम मीठा पसंद है, बहुत से लोग हैं जिनको ज़्यादा पसंद है। तो मीठा आप अपने हिसाब से डालें। पहले आप इसमें कम ही चीनी डालें और जब आप देखेंगे चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है तो आप थोड़ा सा चेक कर लें। अगर आपको लगता है कि इसमें मीठा कम है तो आप इसमें और ऐड कर सकते हैं। जैसे आप चीनी डालेंगे ना तो आप देखेंगे हलवा फिर से पतला हो जाएगा, लेकिन चीनी डालने के बाद जो इसका कलर है ना बहुत ही अच्छा आता है। तो बस अब इसे बीच-बीच में चलाते हुए हम अच्छे से पका लेंगे। चीनी घुल जाएगी तब थोड़ा सा हलवा पतला होगा, लेकिन धीरे-धीरे जैसे ये पकना शुरू होगा ना तो ये अपने आप गाढ़ा होना लगेगा। तो बस इसे हम साइड में रख देते हैं पकने के लिए। और हाँ, इसमें आधा छोटी चम्मच हम डाल देंगे हरी इलायची का पाउडर। तो इलायची का पाउडर डालना बिल्कुल ना भूलें। दूसरी साइड अब कोई भी आप तड़का पैन ले लें, इसमें हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच देसी घी।
जितना हलवा हम बना रहे हैं ना, इतना हलवा बनाने में हलवाई लोग 250 ग्राम घी का यूज़ करते हैं, लेकिन हम यहाँ पे आधे से भी कम ही डालेंगे। तो तीन चम्मच घी डालने के बाद जैसे आप देखेंगे घी हल्का सा गर्म हो गया है, हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे, जो भी आपको पसंद है। मैंने यहाँ पे काजू और सिर्फ बादाम लिए हैं। तो इन्हें ना हम घी में हल्का सा भून के डालेंगे, इससे क्या है इनका टेस्ट भी अच्छा आएगा और हलवा भी बहुत टेस्टी लगेगा खाने में। बस ध्यान रखें ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं ये जलने नहीं चाहिए। बस जैसे आप देखेंगे ना इन दोनों का हल्का सा लाइट सा कलर हो गया है, बस फिर हम तुरंत ही गैस बंद कर देंगे और इसे हम इस हलवे में डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो एक चम्मच घी हमने पहले डाला था, एक चम्मच बाद में, मतलब टोटल अभी हमने इसमें पाँच चम्मच के करीब घी डाला है, लेकिन अभी हम इसमें थोड़ा सा घी और डालेंगे। तो दो चम्मच के करीब इसमें घी और डाल देंगे, दो से तीन चम्मच। और अब इसे हम इसे धीरे धीरे पकने देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई पे कर देंगे या मीडियम पे कर देंगे। अब धीरे धीरे हम इसको पकने देंगे और जब आप देखेंगे ना इसमें से घी बिल्कुल अलग दिखने लगा है, मान लीजिए हलवा बिल्कुल बन के रेडी है। तो बस इसी तरीके से बीच बीच में चलाते रहेंगे और आप देखेंगे जैसे जैसे ये हलवा भुनेगा ना इसका कलर बहुत अच्छा आने लगेगा। तो ये देख सकते हैं इसमें अभी हल्का सा घी दिख रहा है, अभी हम इसको थोड़ा सा और पकाएंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा घी और डालना चाहते हैं तो दो से तीन चम्मच आप इसमें इसी दौरान घी और डाल सकते हैं। ये जो हलवा है ना और अच्छे से भुन जाएगा। तो ये देखिए अभी ये लगभग भुन ही गया है, थोड़ी देर और पका लेंगे और यहाँ पे ये बाद में हम इसमें डाल देंगे ये मावा। तो ये जो मावा है ये मैंने इंस्टेंट मावा बनाया है। इसे बनाने में भी आपको टोटल 10 से 15 मिनट लगेंगे, 10 ही मिनट लगेंगे। तो इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, आप देख सकते हैं कि आप घर पे इंस्टेंट मावा किस तरीके से बना सकते हैं। और अगर आप घर पे नहीं बना रहे हैं तो थोड़ा सा बाज़ार से ले आएँ, उसको हल्का सा मैश कर लें हाथों से, वो इसमें डाल देंगे। मावा डालने के बाद एक मिनट हम इसको और पकाएंगे, क्योंकि ये जो हलवा है ना बहुत ही अच्छे से भुन गया है। इसमें से जो घी है बिल्कुल अलग दिख रहा है। आपको शायद वीडियो में घी अलग नहीं दिखेगा क्योंकि मैंने इसमें बहुत ज़्यादा घी नहीं डाला है। आप चाहें तो और ज़्यादा घी भी इसमें डाल सकते हैं। तो ये लीजिए यहाँ पर ये बहुत ही टेस्टी हमारा gajar ka halwa बन के रेडी है। तो है ना झटपट बनने वाला, बिना मेहनत के भी आप इसे बना सकते हैं। आज की मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ मैं आपसे बोल रही हूँ आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इसी तरीके से आपको ये बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।